जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Rajniti Expert में। और जैसा आप सब लोगों को पता है कि हम Fundamental Rights के बारे में पढ़ रहे थे, जिसमें हमने जो हमारा पहला मूल अधिकार है समानता का अधिकार, उसके बारे में पढ़ना स्टार्ट किया था। हमने अनुच्छेद 14 और अनुच्छेद 15 पढ़ लिया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके उसको देख सकते हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट अनुच्छेद है वो है अनुच्छेद 16। अनुच्छेद 16, आर्टिकल 16 में क्या लिखा गया है वो हम बात करेंगे। इसके काफ़ी पार्ट हैं, तो हम सबसे पहले अनुच्छेद 16(1 के बारे में पढ़ते हैं। अनुच्छेद 16(1 में क्या लिखा गया है, अगर आप नोट करना चाहें तो नोट कर सकते हैं। जो लोक नियोजन है, इसको अगर दूसरे शब्दों में कहूं तो जो सरकारी नौकरी है, सरकारी नौकरियों में सभी को समान अवसर दिया जाएगा। ठीक है, अनुच्छेद 16(1 में सिर्फ इतना लिखा गया है कि जो लोक नियोजन के कार्य हैं या सरकारी नौकरियां हैं उनमें सबको समान अवसर दिया जाएगा, यानी कि इक्वल रखा जाएगा सबको, समानता का जो अधिकार है उसका पालन किया जाएगा, सबको समान किया जाएगा। नेक्स्ट है अनुच्छेद 16(2। 16(2 में क्या लिखा गया है, राज्य जो है वो किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म, जाति, मूलवंश, लिंग और जन्मस्थल, इसी के साथ में दो आधार और हैं, उद्भव और निवास। ये जो सात आधार हैं, इन आधारों को मद्देनजर रखते हुए राज्य किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं करेगा। अब आप कहेंगे कि सर 15(1 में भी हमने कुछ ऐसा पढ़ा था, तो ये जो पांच आधार हैं, पंद्रह एक में सिर्फ इन पांच आधारों के बारे में जिक्र किया गया है, लेकिन जो सोलह दो है उसमें उद्भव और निवास ये दो शब्द और जोड़ दिए गए हैं। राज्य इन सात आधारों के ऊपर किसी के साथ भी भेदभाव नहीं करेगा। अब अगर आपसे अनुच्छेद पंद्रह एक और सोलह दो में फ़र्क पूछा जाए तो आप क्या बताएंगे कि अनुच्छेद पंद्रह एक में सिर्फ जो समानता के आधार हैं वो पांच आधार दिए गए हैं, लेकिन जो अनुच्छेद सोलह दो है उसमें समानता के कितने आधार दिए गए हैं? सात आधार। राज्य जो होगा वो उद्भव यानी कि जहाँ से किसी भी व्यक्ति का प्रारंभ हुआ है, जैसे आप लोग देखते हैं कि किसी का जन्म कहीं और हुआ है लेकिन फिर वो जाके कहीं और रहने लग जाता है, फिर वहाँ से कहीं और रहने लग जाते हैं, तो इस प्रकार से जो उनका उद्भव है उस, उस उद्भव को आधार बनाकर राज्य भेदभाव नहीं कर सकता है। इसी के साथ में जो निवास है कि कोई भी व्यक्ति कहाँ पर निवास कर रहा है उसके निवास के आधार पर उसके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। इतना आपको समझ में आ गया होगा। इसको आप अच्छे से याद रखें कि पंद्रह एक में सिर्फ पांच आधार दिए गए हैं, धर्म, जाति, मूलवंश, लिंग और जन्मस्थल। लेकिन सोलह दो में सात आधार दिए गए हैं और दो आधार और जोड़ दिए गए हैं, वो कौन कौन से हैं? उद्भव और निवास। इन सात आधारों पर कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा राज्य के द्वारा। अब हम बात करते हैं अनुच्छेद सोलह तीन। सोलह दो में अभी लास्ट में आपने जो सातवां वर्ड था निवास, वो पढ़ा था कि निवास के आधार पर राज्य किसी के साथ भी भेदभाव नहीं करेगा। अगर हम सोलह तीन देखें तो सोलह तीन सोलह दो का अपवाद है। तो इसमें क्या बताया गया है सोलह तीन में कि राज्य जो है वो लोक नियोजन के जितने भी मामले होंगे, लोक नियोजन अर्थात लोक कल्याण के जो मामले होंगे, सरकारी नौकरियां होंगी, उनमें निवास के आधार पर कौन कानून बना सकता है? संसद। संसद जो है वो कानून बना सकता है कि राज्य के जो लोक नियोजन के मामले हैं उनमें निवास के आधार पर प्राथमिकता दी जा सकती है। प्राथमिकता देने से यहाँ तात्पर्य है कि आरक्षण दिया जा सकता है। कोई भी व्यक्ति किसी वंचित क्षेत्र में रहता है तो उसको निवास के आधार पर प्राथमिकता दी जाएगी। ये कहता है सोलह तीन। ये आपको समझ आया होगा कि सोलह तीन के अनुसार संसद कानून बना सकता है। संसद कानून बनाकर निवास के आधार पर विशेष प्रावधान कर सकता है।
अब इसमें क्वेश्चन आपसे किस प्रकार से पूछा जाएगा? क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि जो लोक नियोजन के मामले हैं उनमें निवास के आधार पर विशेष प्रावधान कौन कर सकता है। आपको ऑप्शन दे दिए जाएंगे राष्ट्रपति जी, दूसरा ऑप्शन दे दिया जाएगा संसद, तीसरा दे दिया जाएगा राज्य विधानमंडल, या फिर दे दिया जाएगा इनमें से कोई भी नहीं। तो वहाँ पर उनके लिए कानून कौन बना सकता है? सिर्फ संसद कानून बनाकर उनके लिए विशेष प्रावधान कर सकता है। तो ये था 16(3। अब हम बात करते हैं अनुच्छेद 16(4 के बारे में। 16(4 में क्या लिखा गया है कि राज्य जो है वो सामाजिक और शैक्षणिक रूप से जो पिछड़े लोग हैं, यानी कि एस ई बी सी के जो लोग हैं वो, एस सी के और जो एस टी कैटेगरी के लोग हैं, इनको अगर जो राजकीय सेवाएं हैं, राजकीय सेवाओं में उचित प्रतिनिधित्व प्राप्त नहीं है, प्राप्त नहीं होने पर जो राज्य है वो क्या कर सकता है, इनके लिए वो विशेष प्रावधान कर सकता है। ठीक है, यहाँ पर विशेष प्रावधान कौन कर रहा है? राज्य कर रहा है। और पिछले अनुच्छेद में हमने देखा था कि संसद निवास के आधार पर विशेष प्रावधान कर सकता है, और S E B C, S C और एस टी के लिए विशेष प्रावधान कौन कर रहा है? तो वो कर रहा है राज्य, ना कि संसद। इस चीज़ को आप ध्यान से समझें और याद रखें कि 16(4 में जो प्रावधान कर रहा है वो राज्य कर रहा है और 16(3 में जो प्रावधान कर रहा है वो संसद कर रहा है। जो एस सी बी सी है इसको आरक्षण देने के लिए प्रेसिडेंट जो है हमारे राष्ट्रपति वो आयोग गठित कर सकते हैं। ये उनके पास शक्ति है, ये उनकी विशेष शक्ति है, जो कि हमने हमारी पिछली क्लास में पढ़ा था कि प्रेसिडेंट की ये एक शक्ति है कि वो इनके लिए जो है विशेष आयोग है उसका गठन कर सकते हैं। तो इसी शक्ति के तहत 1953 में राष्ट्रपति जी ने अनुच्छेद 340 को मद्देनजर रखते हुए एक आयोग गठित किया था, जिस आयोग का नाम क्या था?
काका कालेलकर आयोग। और इस आयोग ने अपनी जो रिपोर्ट है वो 1955 में, 1955 में दी थी। ठीक है, अपना जो प्रतिवेदन है वो 1955 में दिया था, लेकिन उसको स्वीकार नहीं किया गया, उनकी जो रिपोर्ट थी उसको खारिज कर दिया गया। ठीक है, ये आरक्षण से संबंधित उन्होंने अपना एक रिपोर्ट पेश की थी, लेकिन उस रिपोर्ट को राष्ट्रपति जी ने नकार दिया था। इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद एक आयोग और गठित किया गया जिसका नाम था बीपी मंडल आयोग। और ये कब गठित किया गया था? 1979 में। ठीक है, और 1980 में इसने अपनी रिपोर्ट दी थी। और इस रिपोर्ट में इन्होंने क्या कहा था वो भी समझते हैं। कौन सा आयोग गठित किया गया था? बीपी मंडल आयोग। कब किया गया था? 1979 में। और इसने अपनी जो रिपोर्ट है वो कब दी थी? तो रिपोर्ट दी थी 1980 में। और इस रिपोर्ट में इन्होंने कहा था कि जो भारत की 3743 जातियां हैं वो आर्थिक रूप से पिछड़ी हुई हैं। ठीक है, और उस समय पर इतनी जातियों को एक साथ आरक्षण देना बहुत मुश्किल था, इसी वजह से राष्ट्रपति जी ने इसको खारिज कर दिया, ये रिपोर्ट लागू नहीं हो पाई। कितनी जातियां बताई हैं इन्होंने? 3743। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, आपके जो आरएएस या फिर एसआई का या फिर यूपीएससी के जो प्री होते हैं उसमें पूछा जा सकता है कि बीपी मंडल जो आयोग है उसने कितनी जातियों को पिछड़ी हुई जातियां बताया था अपनी रिपोर्ट में। तो उन्होंने कितनी बताया था? 3743। लेकिन इसके 10 वर्ष पश्चात सरकार बदल गई, सरकार आई वीपी सिंह की। और ये बात कब की है? 1990 की। 1990 में जो वीपी सिंह की सरकार थी, इस सरकार ने इस मामले को दोबारा से उठाया और इन्होंने जो ओबीसी है उसको 27% आरक्षण दिया। ठीक है, इनमें से जो बहुत सारी जातियां थी उनको शामिल कर लिया गया, कुछ को शामिल नहीं किया गया, उनको अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया। और इन्होंने पहली बार ओबीसी को 27% आरक्षण दिया था। ठीक है, अब अगर आपसे पूछा जाए कि ओबीसी को 27% आरक्षण किसकी सरकार में दिया गया, तो वो दिया गया था वीपी सिंह की सरकार में। कौन से आयोग की सिफारिश पर दिया गया था, तो वो दिया गया था बीपी मंडल आयोग की सिफारिश पर।
इतना समझ आ गया होगा आपको। तो ये मामला था 1990 का। उसके दो साल बाद उन्नीस सौ बानवे में सरकार थी पीवी नरसिंह राव की। ठीक है, किसकी सरकार थी उन्नीस सौ बानवे में? पीवी नरसिंह। जो पीवी नरसिंह राव की सरकार थी, इस सरकार ने पहली बार एक अलग बदलाव किया, एक अलग प्रावधान किया। और वो क्या प्रावधान किया कि इन्होंने जो ईडब्ल्यूएस है, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन है जो जर्नल के लिए, उसके लिए इन्होंने 10% आरक्षण का प्रावधान किया, जैसा कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने किया है। ठीक है, अब एक बहुत अच्छा फैक्ट आप लोगों के लिए आता है। आपसे पूछा जाए कि जो ईडब्ल्यूएस है, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन है, उसके लिए सबसे पहले आरक्षण का प्रावधान किसने किया? तो हमने सिर्फ पढ़ा है कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने ऐसा किया है, लेकिन उससे पहले उन्नीस सौ बानवे में पीवी नरसिंह राव ने ईडब्ल्यूएस के लिए 10% का प्रावधान किया था, जिसको बाद में समाप्त कर दिया गया, लेकिन उन्होंने सबसे पहले ये प्रावधान किया था। तो अगर पूछा जाए कि सबसे पहले किसने प्रावधान किया, तो वो किया था पीवी नरसिंह राव की सरकार ने। अगर दोबारा पूछा जाए तो वो किया था श्री नरेंद्र मोदी ने। ठीक है, जो ईडब्ल्यूएस को 10% दिया जाता है उसका प्रावधान दोबारा से किसने किया है? नरेंद्र मोदी सरकार ने। अब एक केस स्टडी आती है आप लोगों के बीच में, और आपने ये सुना भी होगा, इंदिरा साहनी बनाम भारत सरकार। और ये मामला कब का है? तो ये मामला है 1992 का। ठीक है, जैसे ही इन्होंने आरक्षण दिया उसी के साथ में ये मामला आता है, इंदिरा साहनी बनाम भारत सरकार उन्नीस सौ बानवे। अब इस मामले में क्या कहा गया, तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इस समय पर जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है उसके जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो कौन थे। तो मुख्य न्यायाधीश कौन थे इसमें? एच एन कानिया। ठीक है, इन्होंने क्या कहा कि जो ओबीसी को 27% आरक्षण है वो तो सही है, लेकिन जो ईडब्ल्यूएस का 10% आरक्षण है वो असंवैधानिक है। ठीक है, क्या कहा इन्होंने कि ईडब्ल्यूएस का जो 10% आरक्षण है वो असंवैधानिक है और उसको समाप्त कर दिया, लेकिन जो ओबीसी का 27% आरक्षण है वो जो का तो बरकरार रहा। और तब का समाप्त किया हुआ आरक्षण ये नरेंद्र मोदी सरकार ने दोबारा से 10% आरक्षण दिया है। और क्या प्रावधान किए गए इस वाद में, तो इसमें कहा गया कि जो आरक्षण की सीमा है आरक्षण की सीमा है वो 50% से अधिक नहीं हो सकती। ठीक है, और क्या प्रावधान किया इन्होंने, तो जो पदोन्नति है, पदोन्नति में आरक्षण नहीं होगा, एक ये भी प्रावधान किया इन्होंने। और इसके अलावा एक प्रावधान और किया, वो क्या था, जो क्रीमी लेयर है, क्रीमी लेयर को भी आरक्षण नहीं दिया जाएगा। और इस वाद को अन्य नाम से पूछा जाए तो वो क्या है इसका, मंडलवाद। आपको एग्जाम में इंदिरा साहनी वाद ना देकर आपको मंडलवाद दिया जाएगा और पूछ लिया जाएगा कि जो ईडब्ल्यूएस का 10% आरक्षण है उसको असंवैधानिक किस वाद में घोषित किया गया, तो वो किस में किया गया था, मंडलवाद या फिर इंदिरा साहनी बनाम भारत सरकार का जो मामला है इसमें किया गया था। अब आप कहेंगे कि सर तमिलनाडु में तो 68% आरक्षण है, तो फिर ये तो इस मामले का उल्लंघन हो गया। तो 76वां संविधान संशोधन किया गया 1995 में, और उस मामले में क्या किया गया कि जो तमिलनाडु का आरक्षण है 69%, उसको संविधान में कहीं भी जगह ना देकर उसको जो हमारी अनुसूचियां हैं उसको नौवीं अनुसूची में शामिल कर दिया गया। और नौवीं अनुसूची में कोई भी चीज़ शामिल कर दी जाती है तो उसमें फेरबदल नहीं किया जा सकता, उसको चुनौती नहीं दी जा सकती। तो इसी वजह से जो तमिलनाडु का आरक्षण है उसको चुनौती नहीं दी जा सकती। और ऐसी ही घटना हाल फिलहाल में कर्नाटक में हुई है। कर्नाटक में भी जो 50% की सीमा है उसका उल्लंघन कर दिया गया है, उसमें भी आरक्षण में बढ़ोतरी कर दी गई है। अगर आपको इसके संदर्भ में नहीं पता है तो हमने हमारे चैनल के ऊपर वीडियो बना रखा है, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको भी देख सकते हैं कि कैसे 50% की जो सीमा है उसको लांघ दिया गया है। तो ये सब इस मामले में बताया गया था। इसके बाद आता है अनुच्छेद 17। अनुच्छेद 17 में क्या कहा गया? अनुच्छेद 17 में कहा गया कि जो अस्पृश्यता है उसका अंत किया जाए, जो अनटचेबिलिटी है वो क्या है, पाप है।
यहाँ पर एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आप लोगों के लिए बनता है। अगर आपसे एग्जाम में ऐसा पूछा जाए कि संविधान के किस अनुच्छेद में गांधीवाद की झलक आपको दिखती है, या फिर इंटरव्यू में आपसे पूछा जाए कि संविधान के कौन से अनुच्छेद में गांधीवाद की झलक आपको दिखती है, या फिर इसी क्वेश्चन को आपसे ऐसे पूछा जाए कि कौन से मूल अधिकार में आपको गांधीवाद की झलक दिखती है, तो वो दिखती है समानता के अधिकार में अनुच्छेद 17 में, क्योंकि जो अनटचेबिलिटी इज सिन है ये गांधी जी के द्वारा कहा गया है। गांधी जी ने कहा था कि जो अस्पृश्यता है वो पाप है, इसको समाप्त करना चाहिए। तो जो अनुच्छेद 17 है वो गांधीवाद से संबंधित है। अब यहाँ पर दो चीज़ें आती हैं, एक तो आता है कि जो अस्पृश्यता है उसको रोका जाए, और दूसरा आता है कि अगर किसी ने किया है तो उसकी सजा का प्रावधान। अब ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है कि अनुच्छेद 17 जो है इसमें सिर्फ अस्पृश्यता को रोकने की बात की गई है। अनुच्छेद 17 में सिर्फ अस्पृश्यता को रोकने की बात की गई है, उसकी सजा का प्रावधान इसमें नहीं बताया गया है। तो इसकी सजा का प्रावधान कहाँ पर है? तो वो है अनुच्छेद 35 में। ठीक है, जो अनटचेबिलिटी है उसके लिए जो सजा का प्रावधान होगा वो कहाँ पर है? अनुच्छेद 35 में, ना कि अनुच्छेद 17 में। आप इसको अच्छे से याद रखें, एग्जाम में आपको कंफ्यूज किया जाएगा, आपसे पूछा जाएगा कि जो अनुच्छेद 17 है उसमें प्रावधान किया गया है कि अनटचेबिलिटी या फिर अस्पृश्यता है उसकी सजा का, तो उसकी सजा का नहीं, सिर्फ उसको रोकने का प्रावधान किया गया है। उसकी सजा का प्रावधान कहाँ पर है? तो वो है अनुच्छेद 35 में। अनुच्छेद 35 के आधार पर 1955 में एक अधिनियम बनाया गया था, जो आर्टिकल 35 है इसके अकॉर्डिंग 1955 में एक अधिनियम बनाया गया था, अस्पृश्यता अपराध अधिनियम। ठीक है, और इसी का नाम बदलकर बाद में क्या रख दिया गया, जो अस्पृश्यता अपराध अधिनियम है 1955, इसका नाम बदलकर या संशोधन करके बाद में क्या रखा गया, तो इसका नाम रखा गया नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम। ठीक है, क्या नाम रखा गया इसका? 1976 में जिसको हम क्या बोल सकते हैं, सिविल राइट एक्ट। इसके अनुसार अगर किसी भी नागरिक के साथ अस्पृश्यता का व्यवहार किया जाता है तो जिस भी व्यक्ति ने किया है उसके ऊपर पाँच सौ रुपये का जुर्माना या फिर छः महीने की जेल भी उसको की जा सकती है। ठीक है, क्या-क्या किया जा सकता है? पाँच सौ रुपये का जुर्माना, ये आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, छः माह की सज़ा, और जो विधानमंडल के चुनाव है, विधानमंडल के जो चुनाव है उनसे वंचित किया जा सकता है जिस भी व्यक्ति ने ऐसा किया है। तो आपको ये समझ आया होगा सिविल राइट एक्ट। अब आज का जो हमारा लास्ट अनुच्छेद है उस पर चर्चा करते हैं, वो है अनुच्छेद अठारह। अनुच्छेद अठारह में क्या बताया गया है, तो इसमें कहा गया है कि जो भी उपाधियां हैं उनका अंत कर दिया जाए। ऐसा क्यों किया जाए, तो ये जो समानता है उसके लिए। अगर किसी को उपाधि दी जाएगी तो इसका मतलब ये हुआ कि वो किसी दूसरे से विशेष है। ठीक है, जैसे कि किसी को वीर बहादुर या फिर रायजादा या फिर महाराज, इस प्रकार की उपाधि दे दी गई तो इसका मतलब है कि वो दूसरे लोगों से विशेष है। तो जो अनुच्छेद अठारह है उसमें क्या कहा गया है कि उपाधियों का अंत किया जाए। अब आप लोगों के माइंड में एक बेसिक क्वेश्चन आएगा कि जो पद्मश्री है वो क्या है, फिर अगर वो उपाधि नहीं है तो वो क्या है, वो भी तो प्रदान की जाती है। तो जो पद्मश्री है या फिर मैं कहूँ कि जो पद्म पुरुष, जो पद्म है वो पुरस्कार है, ये उपाधि नहीं है। और ये बात कब कही गई थी, तो ये कही गई थी 1996 में। 1996 में कहा गया कि जो पद्म पुरस्कार है वो उपाधि ना होकर पुरस्कार है। इसी के साथ में एक चीज़ और कही गई थी कि कोई भी व्यक्ति अपने नाम के आगे या फिर अपने नाम के पीछे इसका उपयोग नहीं कर सकता। तो अगर आप कहीं पढ़ते हैं कि किसी भी व्यक्ति के नाम के सामने लिखा गया है कि पद्म श्री और उसका नाम, तो फिर वो जो हमारा संविधान है उसका उल्लंघन है, ऐसा नहीं किया जा सकता। इसी के अलावा अनुच्छेद अठारह में और क्या प्रावधान है, तो इसमें है कि कोई भी व्यक्ति किसी अन्य देश से किसी भी प्रकार की उपाधि ग्रहण नहीं कर सकता।
कोई व्यक्ति, दूसरा प्रावधान इसमें क्या है कि कोई भी व्यक्ति भारत का जो भारत सरकार के अधीन कार्य करता है वो किसी अन्य देश से उपाधि प्राप्त नहीं कर सकता, ना ही पुरस्कार प्राप्त कर सकता है। और जो तीसरा प्रावधान है वो ये है कि कोई भी व्यक्ति जो भारत सरकार के अधीन कार्य करता है वो राष्ट्रपति की अनुमति के बिना कोई भी पुरस्कार या उपाधि प्राप्त नहीं कर सकता किसी अन्य देश से। तो ये इसमें प्रावधान किए गए हैं। और इसका जो मूल आधार है या फिर ऐसा क्यों किया गया, तो उसका कारण ये है कि सबके बीच में जो है समानता बनाई रखी जाए, क्योंकि अगर किसी को विशेष उपाधि दे दी जाएगी तो फिर वो क्या हुआ कि वो उसको विशेष बताता है, समानता का जो अधिकार है उसका उल्लंघन है। इसी के साथ में जो शिक्षा और जो फौज है, जो एजुकेशन और मिलिट्री है, उसमें इसका अंत नहीं किया गया है। एजुकेशन में आपको उपाधियाँ मिलती हैं, आपको डिग्री मिलती है, और जो फौज है उसमें अलग-अलग रैंक दी जाती है, उनको अलग-अलग पद दिए जाते हैं, वो उनके लिए उपाधि है। तो फौज और जो शिक्षा है उसमें उपाधियों का अंत नहीं किया गया है। इसके अलावा जितनी भी जगह है हर जगह पे इनका अंत कर दिया गया है। तो ये आज कुछ जानकारी थी अनुच्छेद 16, 17 और 18 के बारे में, जो कि हमारा समानता के अधिकार के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में हमारा जो नेक्स्ट अनुच्छेद है अनुच्छेद 19, उसके ऊपर चर्चा करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए। आपके कोई भी सवाल या सुझाव हैं तो वो आप हमें कमेंट करके बताइए, आपके हर सवाल का जवाब दिया जाएगा। और, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन तक भी अच्छी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और वो भी अपने जो अधिकार हैं उनको जान सकें। और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप सभी का धन्यवाद।